लास्ट वीडियो में हमने application देखा था trigonometric equations का इसमें हम trigonometric equation solve करेंगे sin x is equal to x by 10 बट इसको जब हम solve करेंगे तो हमें इसमें हम इसको कोई trigonometric जो हमने formulas देखे उससे solve नहीं कर सकते ठीकि एक साइड हमारे पास x by 10 normal value है और एक साइड trigonometric function है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा हमें graph के थुरू इसको solve करना होगा तो हमारे पास given है sin x is equal to x by 10 तो अगर हम ले ले f of x जो है हमारा that is sin x and g of x जो है that is function of g तो यह x by 10 है हमें पता कि sin x का जो range है यह minus 1 से 1 आएगा तो sin x की जगर हम x by 10 substitute करते हैं तो x by 10 का जो range है वो minus 1 से 1 आया तो यहां से मिलेगा x जो है वो minus 10 से लेके 10 के बीच में तो इससे हमारे x की range आ गई minus 10 से लेके 10 तक ठीक है अब हमें f of x और g of x के graph minus 10 और 10 के domain की बीच में find करना है तो अगर हम देखें कि pi जो होता है this almost equal to 3.14 तो जो minus 10 है यह कहां से कहां बे लाई करेगा minus 3 pi से लेके minus 3 pi by 2 के बीच में लाई करेगा और अगर 10 है हमारा वो 3 pi से लेके 3 pi by 2 के बीच में लाई करेगा तो हमें f of x का graph जो है वो इनके बीच में find करना है और g of x भी और फिर हम देखेंगे जितने points of intersection होंगे मतलब वो वो point पर हमें solution मिल रहा है ठीक है तो अगर पहले हम इसको solve करते है तो पहले हमें यह हमारा coordinate axis बना लिया हमने यह हमार maximum point है 1 यह minus 1 this is the positive x direction negative x direction positive y direction negative y direction ठीक है यह point है हमारा zero यहाँ पर हमारा point है pi यहाँ पर है 2 pi 3 pi 3 pi by 2 ठीक है यहाँ पर है minus pi minus 2 pi minus 3 pi minus of 3 pi by 2 यहाँ पर अगर हम इसका graph plot करते है पहले f of x का graph plot करते हैं तो यह हमारे पास होगा कुछ इस form में कि 0 से पास होगा pi by 2 पर 1 then pi पर यह 0 then वापस है 3 pi by 2 पर minus 1 2 pi पर 0 then 5 pi by 2 पर 1 3 pi पर 0 then यह हमारे पस 3 pi by 2 तक जाएगा और यह इस तरह से हो जाएगा ठीक है अगर हम यहाँ पर देखे यह graph कुछ इस तरीके से जाता है यहाँ पर यह pi पर cut करेगा then यह फिर वापस 1 पर होगा फिर 2 pi पर फिर 3 pi पर यह वापस 0 हो जाएगा graph and then यह 3 minus 3 pi by 2 पर 1 के ओर होता है जो हमारा g of x that is x by 10 अगर हम उसका graph plot करें तो वो graph जो है हमारे पास कुछ इस तरीके से होगा ठीक है यह हमाँ graph इस तरीके से आ जाएगा तो अगर हम देखें यहा पर यह कोई point होगा बीच में यह ओगा minus 10 और यहा पर कोई point बीच में होगा that is 10 तो हम इसे 20 Buddhist graph check करना तो यहां तक check करने वह हमाँन पस क्या है एक हमारा इतर-point of intersection है एक एक इधर है, एक इधर आ गया, एक इधर होगा, एक इधर है, एक इधर है और एक इधर है, तो total point of intersections आ गए मैं पास, that is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7, तो हमें क्या find करना था, total number of solutions, total number of solutions, तो यह हो जाएंगे 7 के equal, तो इसमें हमने क्या किया, हमने पहले first function को f of x ले लिया, second function को g of x, फिर range निकाले कि x कहां से कहां तक vary करेगा, उस range में हमने graph plot किये, और जितने point of intersection आएंगे, उतने solutions होंगे हमारे पास, तो total 7 solutions आ गए, अब next video में हम इसी तरह और applications देखेंगे trigonometric equations का,